इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई کو इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। यह हमारी आंत में भोजन के सरल ग्लूकोज, यानि की शरकरा में टूटने को धीमा करने में मदद करता है, जिससे भोजन के बाद रक्ट शरकरा के स्तर में वृध्धी कम हो जाती है. यह मूत्र के माध्यम से आपके शरीर से अतिरेक्ट ग्लूकोज को बाहर निकालने में भी मदद करता है, रक्ट शरकरा के स्तर को कम करना मधुमे के प्रबंधन का एक अनिवार्य हिस्सा है, यदि आप स्तर को नियंतरित कर सकते हैं, तो आप मधुमे की गंभीर जटिलताओं जोखिम को कम करेगा, उचिताहार और व्यायाम के साथ इस दवा को नियमित रूप से लेने से आपको सामान्य स्वस्थ जीवन जीने में मदद मिलेगी, आपको इसका उपयोग तब तक करते रहना चाहिए जब तक यह निर्धारत किया गया है क्योंकि यह आपके भविश् वास्थी की रक्षा कर रहा है, इस दवा को अपने चिकितसक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें, इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुचले या तोडे नहीं, वोग्स जी एमेक टैबलेट एसर को खाली पेट लेना है, वोग्स जी एमेक टैबलेट एसर तीन एंटिडाबिटिक दवाओं का मिश्रण है, ग्लिमिपाइराइड, मेटफॉमिन और वोग्लिबोस, जब एकल या दोहरी चिकितसा प्रभावी नहीं होती है, तो वे रक्षार्करा के बहतर नियंतरन प्रदान करने के लिए विभिन तंतरों द्वारा काम करते है ग्लिमिपाइराइड एक सलफिनीलूरिया है जो रक्षार्करा को कम करने के लिए अग्णियाशे द्वारा जारी इंसुलिन की मात्रा को बढ़ा कर काम करता है मेटफॉमिन एक बिगवानाइड है जो लीव में ग्लूकोज के उत्पादन को कम करता है आतों से ग्लूकोज के अवशोशन में देरी करता है और इंसुलिन के प्रती शरीर की समविधन शीलता को बढ़ाता है वो ग्लिबो से एक अल्फा ग्लूकोसिडेस अवरोधक है जो जटल शरकरा को ग्लूकोज जैसे सरल शरकरा में तूटने से रोकता है यह भुजन के बाद रख्ट शरकरा के स्तर को बहुत उच्च स्तर तक बढ़ने से रोकता है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन आन ओन नोटिफिकेशन पर सेट करें धन्यवाद